Hello students, good morning, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम बात करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं Class 10 hindi की वर्कशीट नंबर 22 को। बहुत मज़ेदार रहने वाला है आज का हमारा सेशन। इसमें सबसे पहले हम गद्यांश जो दिया गया लखनवी अंदाज का, उसको समझेंगे। समझना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हम बोर्ड की क्लास में हैं। उसके बाद हम प्रश्नोत्तर को हल करेंगे। तो आज है सोमवार 24 अगस्त 2020। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, ये हमारी वर्कशीट नंबर 22। आज की दिनांक है 24 अगस्त 2020। हमारा विषय सब्जेक्ट हिंदी और हमारा जो पाठ है वो लखनवी अंदाज। इसमें गद्यांश दिया गया है। लखनवी अंदाज पाठ है वो यशपाल जी द्वारा रचित एक व्यंग है। अब व्यंग क्या होता है? व्यंग साहित्य की एक कला होती है, एक विधा होती है, एक प्रकार होता है। इसमें मजाक मजाक में महत्वपूर्ण बातें कह दी जाती है और सामने वाला या सुनने वाला बुरा भी नहीं मानता, तो उसे हम व्यंग बोलते हैं। इसे हम जनरल भाषा में कई बार ताना या फिर कटाक्ष भी बोल देते हैं। कटाक्ष करना, ताना मारना। हालांकि आजकल की जो पीढ़ी है वो बुरा भी मानने लग गई है। ये जो व्यंग पाठ है इसमें पतनशील सामंती समाज है जो पतन की तरफ जा रहा है, उनका अब वो रुतबा नहीं रहा है, यानी उसे धनी समाज कहेंगे, पूंजीपति वर्ग है, उस पर कटाक्ष किया गया, व्यंग किया गया। और उस पर व्यंग करते हुए लेखक ने कहा है कि ये जो वर्ग है ये वास्तविकता से बेखबर है, एक बनावटी जीवन शैली को जीता, यानी कि उनका जो जीवन शैली है वो काफ़ी दिखावे वाली है, काफ़ी बनावटी जीवन शैली है। और लेखक इस बनावटी जीवन शैली जो पूंजीपति वर्ग की है उसे परजीवी संस्कृति कहता है। इस पाठ में लेखक ने लखनऊ के नवाब की दिखावटी जिंदगी का भी मज़ेदार सा वर्णन किया है। वो किस्सा ऐसे ही है कि एक बार रेलगाड़ी में यात्रा कर रहे होते हैं लेखक और उसी वक्त उसी रेलगाड़ी में नवाब होते हैं। तो समय बिताने और शौक के लिए खीरा खरीदते हैं। सामने बैठे लेखक से खीरा खाने के लिए पूछ बैठते हैं। अब लेखक ने उस खीरे को खाने से मना कर दिया। अब जो नवाब साहब है वो इस खीरे को धोते हैं, पोंछते हैं, करीने से काटते हैं, फिर जीरा मिला नमक और मिर्च छिड़कते हैं और फिर दोबारा से लेखक हैं उनसे पूछते हैं कि भाई साहब खीरा खाओगे? अब लेखक भैया थे, उन्होंने पहले मना कर दिया था, तो अब मुंह में तो पानी आ गया, लेकिन फिर भी दोबारा मना कर दिया। अब नवाब साहब क्या करते हैं दिखावे में कि खीरे के एक एक फांक को उठाकर मुंह के पास ले जाते हैं, नाक से सूंघते हैं और खिड़की से बाहर फेंक देते हैं। देखा बनावटी या दिखावेपन की जिंदगी।
तो ये था हमारा गद्यांश। अब जो प्रश्नोत्तर दिए गए हैं उनको समझते हैं। बहुत आसान से प्रश्नोत्तर दिए गए जिनका उत्तर आपको लिखित में मिलेगा। तो पहला जो प्रश्न दिया गया है वो है व्यंग किसे कहते हैं, इसकी क्या विशेषता है। तो व्यंग साहित्य की एक कला या विधा होती है जिसमें मजाक मजाक में बहुत महत्वपूर्ण बात कह दी जाती है और सामने वाला या सुनने वाले को बुरा भी नहीं लगता, उसे हम व्यंग कहते हैं। अब दूसरा है, लेखक ने परजीवी संस्कृति किन लोगों के लिए कहा है। लेखक ने परजीवी संस्कृति शब्द है, इसका प्रयोग सामंतवादी पूंजीवादी लोगों और उनकी बनावटी जीवन शैली के लिए प्रयोग किया है। ओके, जो सामंती पूंजीवादी लोग हैं और उनकी बनावटी जीवन शैली है, दिखावे वाली जीवन शैली है, उसके लिए लेखक ने परजीवी शब्द का प्रयोग किया है। तीसरा है, नवाब साहब ने ऐसा क्या किया जिसे आप दिखावे की प्रवृत्ति कहेंगे। नवाब साहब ने रेलगाड़ी में केवल समय बिताने के लिए खीरा खरीदा, पहली चीज। उसके बाद उन्होंने उनको धोया, साफ किया, सलीके से काटा, नमक लगाया, मिर्च लगाया, फिर सिर्फ सूंघ कर सारे फांके एक एक करके खिड़की से बाहर फेंक दिए। सिर्फ दिखाना चाहते थे कि हम कितने रईस हैं। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, चौथा जो क्वेश्चन है वो दिया गया है, एक्टिविटी है, गतिविधि है कि जीवन में दिखावापन की मानसिकता का कोई एक उदाहरण देते हुए अपने अनुभव बताइए। तो मैं दो उदाहरण दे रहा हूं, आप और भी डिटेल में लिखना चाहो तो लिख सकते हो। पहला जो दिखावा है उसका उदाहरण है कि युवाओं द्वारा बुलेट का प्रयोग करना, कि युवाओं द्वारा किसका प्रयोग करना, बुलेट का प्रयोग करना, ये दिखावे की मानसिकता है, जबकि इसमें फ्यूल की खपत, ईंधन की खपत है वो अधिक होती है। दूसरा जो उदाहरण है कि लोगों द्वारा शादी विवाह को पैलेस में धूमधाम से इवन ऋण लेकर के करना, ये भी दिखावापन है कि चाहे ऋण लेना पड़े, किसी से पैसे उठाने पड़े, लेकिन शादी कहाँ करेंगे, पैलेस में करेंगे, घर में जगह हो नहीं, पैलेस में करेंगे, क्योंकि पड़ोसियों को दिखाना है, पड़ोसियों को जलाना है। तो ये दिखावेपन के दो उदाहरण हैं, कोई और उदाहरण भी आप दे सकते हो। तो ये थी हमारी आज की मज़ेदार छोटी सी वर्कशीट किस सब्जेक्ट की, हिंदी की वर्कशीट। तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। Thank you, bye bye, have a nice day.